हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। तो आज का जो ये वीडियो है वो इस बारे में होने वाला है कि 1 फ़रवरी 2023 को जो हमारा आज ctet का एग्ज़ाम हुआ है वो कुछ किस तरीके का आया था, उससे उन बच्चों को काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जिनका भी एग्ज़ाम आने वाला है। अगर उनके कोई कुछ टॉपिक रह रहे होंगे तो आप अभी से जाके कर लीजिएगा, और कुछ क्वेश्चंस अगर आपको पता चले तो, क्योंकि आपको पता है ctet के एग्ज़ाम में वही क्वेश्चंस को अलग-अलग तरीके से करके पूछा जाता है, तो आप उनको भी कर लीजिएगा अगर आपको लगे कि आपका ये क्वेश्चन नहीं हो रहा है। तो अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन किन टॉपिक से पूछे गए थे, ठीक है। बाद में हम कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे जो कि हमें पता चले हैं अभी। तो पहले बात कर लेते हैं सीडीपी। सीडीपी में कुछ किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे आज। जीन पियाजे से क्वेश्चन देखने के लिए मिला था, वाइगोत्स्की से क्वेश्चन देखने के लिए मिला था, कोलबर्ग की मोरल थ्योरी से क्वेश्चन देखने के लिए मिला था, क्रिटिकल थिंकिंग से क्वेश्चन देखने के लिए मिला था, और कथन कारक जो होते हैं कथन कारक से रिलेटेड क्वेश्चन देखने के लिए मिला था। हॉवर्ड गार्डनर की जो थ्योरी होती है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, एनसीएफ 2005 से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, और एनईपी 2020 से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, एडीएचडी से देखने के लिए मिला है क्वेश्चन जैसा बच्चों ने बताया है, और ऑटिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन आया था देखने के लिए, मतलब क्वेश्चन आया था सीडीपी का ctet के एग्जाम में आज। और प्रोग्रेसिव एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से क्वेश्चन आया था, निपुण, एफएलएन और डिसलेक्सिया, पोर्टफोलियो और बाकी क्वेश्चन पीवाईक्यू के कुछ कुछ सेम टू सेम ही आए थे आज के एग्जाम में। तो ये सारे टॉपिक थे जो सीडीपी के एग्जाम में कवर किए हुए थे आज। देखिए वही के वही टॉपिक्स हैं जो कि हमारे सीडीपी के सिलेबस में हैं, और आपने अगर देखा हो पिछले वर्षों के क्वेश्चंस किए हों तो आप देख पाएंगे कि पिछले वर्षों में भी उन्हीं टॉपिक्स में से क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। तो जैसा आपको बताया गया था कि पीवाईक्यूज़ को अपना बेस बना के तैयारी कीजिए। अगर, अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो अभी अगर आपके पास टाइम है तो उनको ज़रूर देख लीजिएगा। अब देखते हैं मैथ का, सॉरी हिंदी का पेपर कैसा आया था। हिंदी में कुछ किस तरीके के क्वेश्चन देखने के लिए मिले थे। तो हिंदी में मैथ्स का, मैथ्स से रिलेटेड कुछ पैराग्राफ था जिसमें भाग को लेके कुछ बात थी, तो उसी में से तीन चार क्वेश्चन आए थे। फिर उसी में से संधि, समास, पर्यायवाची, विलोम शब्द पूछे गए थे। और पोएम जो थी प्रकृति के रिलेटेड थी, तो उसी में से ही उनसे क्वेश्चन बने थे, जैसा कि अभी तक हमें पता चल पाया। बाकी जैसे ही क्वेश्चंस मिलते जाते हैं हम आपको पोस्ट करते जाते हैं सॉल्यूशन के साथ साथ, जैसे भी हमें क्वेश्चंस रिजेंबल हो पाते हैं, क्योंकि बच्चे आते हैं एग्जाम देकर तो तुरंत की तुरंत ऐसा नहीं रहता है कि उनको एकदम से प्रॉपर क्वेश्चन याद आ जाता है, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बात करके तब रिजेंबल हो पाता है क्वेश्चन, ठीक है।
और गतिविधि से रिलेटेड क्वेश्चन मिला था हिंदी की पेडागॉजी के पार्ट में, ठीक है। भाषा व्याकरण, एल एस आर डब्ल्यू, मूल्यांकन और भाषा रुचि से रिलेटेड क्वेश्चन मिला था। तो ये भी ये जो सारे टॉपिक हैं इनको बताने का मोटिव क्या है, अगर आप इन टॉपिक से अगर आपका कुछ कंफ्यूजन है या क्वेश्चंस अभी आपने नहीं किए हैं तो जाके देख लीजिए, क्योंकि ऐसा हो जाता है हम बहुत सारी तैयारी करते हैं बट कुछ कुछ टॉपिक हमारे रह जाते हैं। और आपको ये भी पता रहना चाहिए कि ctet के जो क्वेश्चंस हैं इस बार पी वाई क्यू से तो पी वाई क्यू से बल्कि जो हमारी शिफ्ट्स हैं उनसे भी रिपीटेडली पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अभी इंग्लिश की बात कर लेते हैं। इंग्लिश का कुछ कैसा पेपर आया था। इंग्लिश में नासा से रिलेटेड पैसेज था, फिर उसी में से सिनोनियम, एंटोनियम और कुछ क्वेश्चंस उसी में से देख के हमको बताने थे, ठीक है। और बाकी सिनोनियम्स, सॉरी सिनोनियम नहीं, मल्टीलिंगुअलिज्म से, से क्वेश्चन आया था जिसको बहुभाषिकता बोला जाता है, ठीक है, उससे क्वेश्चन आया था इंग्लिश की पेडागॉजी में, जैसा कि बच्चों ने बताया है अभी। और इंक्लूसिव एजुकेशन जिसको समावेशी शिक्षा बोला जाता है उससे क्वेश्चन आया था। एन ई पी 2020 से क्वेश्चन आया था। और लैंग्वेज एक्वाइजेशन से यानी कि भाषा अधिग्रहण से क्वेश्चन आया था इंग्लिश में। तो ये सारे जो टॉपिक हैं अगर आपके नहीं हुए हैं तो अच्छे से कर लीजिए, अभी भी टाइम है। ये मत सोचिए कि अभी कर लेंगे, थोड़ी देर बाद कर लेंगे, जाइए और कीजिए और अपना ctet का एग्जाम इसी बार ही आपको क्लियर करके आना है दोस्तों, ठीक है। अब मैथ्स की बात कर लेते हैं। मैथ के कुछ कैसे क्वेश्चन आए हैं जो कि हमें पता चले हैं बच्चों के द्वारा, देखते हैं। मैथ में एक भाग का क्वेश्चन आया था जिसमें था nine eight nine eight nine eight upon nine, उसको डिवाइड करके बताना था। एक ये क्वेश्चन पता चला है। एक कुछ एवरेज का क्वेश्चन आया था, कुछ बच्चों ने बताया कि फाइव परसेंट की हाइट दी हुई है और उनका एवरेज निकालना था, ठीक है। क्लॉक से क्वेश्चन आया था, सीरीज से क्वेश्चन आया था, हाँ सिमेट्री से किसी ने बताया, एक बच्चे ने बताया कि सिमेट्री से भी क्वेश्चन था। और भिन्न का समतुल्य भिन्न निकालना था एक क्वेश्चन में। एक पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चन आया था और प्लेस वैल्यू से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। तो ये सारे टॉपिक मैथ में आज हमें अभी पता चले। हाँ, वैन हिले की थ्योरी से भी क्वेश्चन आया था, ये भी पता चला है। वैन हिले की थ्योरी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है मैथ्स के लिए पेडागोजी में, तो जाके कर लीजिए। जैसा कि हम आपको बार बार बोलते भी हैं तो क्वेश्चंस आ भी रहे हैं उनसे, ठीक है। और देख लीजिए ईवीएस में कैसे क्वेश्चन आए थे। ईवीएस में मैप से रिलेटेड क्वेश्चन आया था और घरों के प्रकार से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, मधुमक्खी से, गोलकुंडा से, बर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, आ रहा है। आप चाहें तो हमने भी एक एक दो दो मिनट के बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाके देखिए साइंस ईवीएस फैक्ट करके, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा और उनमें से क्वेश्चंस पूछे भी जा रहे हैं, ठीक है।
पेट्रोलियम के राज्य, मतलब पेट्रोलियम के उत्पादक राज्य पूछा गया था क्वेश्चन, कुछ इस तरीके से था। अभी बात करेंगे क्वेश्चन कुछ कुछ हमें पता भी चल गए हैं। बीन और वाद्य यंत्र से रिलेटेड क्वेश्चन था, कर्णम मल्लेश्वरी जी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था, कांसा से रिलेटेड क्वेश्चन था और सब थीम से रिलेटेड क्वेश्चन था, जैसा बताया गया है। जैसा कि हम आपको हर वीडियो में भी बताते हैं कि पर्यावरण की जो थीम है आप याद कर लीजिए एकदम, उसमें से पूछा जाता है। और हम जो आपको क्वेश्चंस पोस्ट कर रहे हैं आप उनको एक बार देख लीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। जो हम आपको सॉल्व करके डेली डेली जो भी क्वेश्चन हमें रिजेंबल हो पाते हैं पोस्ट कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन उनमें से बहुत रिपीटेडली आ रहे हैं। अब देखिए ऐसे कुछ पूछा गया था कि कौन सा जो स्टेट है वो अरब सागर से लगता है, ऐसा कुछ था। अभी क्वेश्चन नहीं पता चला है प्रॉपर, तो आप मैप ऐसे देख लीजिए कि अरब सागर से कौन सा लगता है, बंगाल की खाड़ी से कौन से स्टेट लगते हैं, तो ये देख लीजिए। हो सकता है कुछ इसी तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए, ठीक है। अब क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन जो हमें पता चले हैं, कुछ ज़्यादा तो नहीं पता चल पाए, फिर भी आपको कुछ तो आइडिया हो ही जाएगा। कच्चे तेल के उत्पादक राज्य गुजरात और तमिलनाडु, ये क्वेश्चन था। इसके ऑप्शन में गुजरात और तमिलनाडु जो था वो ठीक था, ठीक है। अब देखिए बीन और वाद्य यंत्र किसको सुखाकर बनाया जाता है, तो यह लौकी को सुखाकर बनाया जाता है। आप लोग को पता भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा कभी। और देखिए एक क्वेश्चन आया था बर्ड से रिलेटेड, जो हम बोल रहे हैं वो कबूतर था, उसका आंसर कि मैं गुटुर गुटुर करता हूँ, घरों में घोंसला बनाता हूँ, पहचानो कौन हूँ मैं। तो ऐसा कुछ क्वेश्चन था जैसा अभी अभी रिजेंबल कर पाए। बाकी एग्जैक्ट क्वेश्चन तो जैसे ही पता चलेंगे वैसे हम आपको पोस्ट कर देते हैं, ठीक है। और एक था 2000, सन 2000 में ग्रीष्म ऋतु में किसने वेट लिफ्टिंग में पदक जीतकर भारत का नाम रोशन किया, तो कर्णम मल्लेश्वरी जी थी जिन्होंने भारत का नाम रोशन किया है। और ईवीएस की उप थीम से रिलेटेड क्वेश्चन था। ईवीएस की छह थीम है जैसा कि आप लोग जानते हो, चार उप थीम है। तो उप थीम का जो आंसर था आज वो संबंध था, रिलेशनशिप था। तो आप ईवीएस की जो भी थीम्स हैं उनको एकदम रट लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आ ही रहा है परमानेंटली। और पृथ्वी की सतह पर पीने योग्य जल कितना है, थ्री बाई फोर परसेंट है, ठीक है। आप तो इस तरीके के कुछ क्वेश्चन थे जो आज के एग्जाम में पूछे गए हैं। बाकी अभी पूरे क्वेश्चन तो हम रिजेंबल नहीं कर पाए हैं जो आपको और बता पाएँ। तो इसी तरीके के टॉपिक्स थे जो आपको पता चले होंगे अभी। तो आपको बोला चाहेंगे अगर इन टॉपिक्स से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन है या ऐसे क्वेश्चन जैसे अरब सागर से कौन से स्टेट लगते हैं या तेल के उत्पादक राज्य, चित्रकलाएं और चित्रकलाओं के साथ साथ लोक कलाएं, ये सारे आप कर लीजिए अच्छे तरीके से। और हाँ, मधुमक्खी पालन से भी रिलेटेड क्वेश्चन था जिसमें कुछ फैक्ट दिए हुए थे कि मधुमक्खी जो है कॉलोनी में रहती हैं, एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडा देती है, बाकी कामगार मधुमक्खी होती है। बाकी प्रॉपर तो नहीं पता, बट मधुमक्खी के ये चार पांच फैक्ट्स हैं, उसी से रिलेटेड कुछ ना कुछ होगा। और बिहार जो है वो अग्रणी राज्य है भारत का मधुमक्खी पालन का। तो इस तरीके से जो है क्वेश्चंस हैं। मैथ में आपको क्या करना है, वैन हिले की थ्योरी एकदम देख लेनी है और दशमलव के क्वेश्चंस देख लेने हैं और रोमन नंबर्स देख लीजिए आप अच्छे तरीके से, क्योंकि रोमन नंबर आ सकता है क्योंकि आया था क्वेश्चन पहले। बाकी आप वाइगोत्स्की, कोलबार्ग, जीन पियाजे और चॉम्स्की इनके बारे में पूरा पूरा पढ़ लीजिए और पी वाई क्यूज़ को बेस बना के ही कीजिए तैयारी। और जो हम आपको पोस्ट कर रहे हैं ना क्वेश्चंस रोज़ रोज़ आपको सॉल्व करने के बाद या फिर रिजेंबल हो जाते हैं जैसे भी क्वेश्चन, उनको अगर आप कर सकते हैं तो कर लीजिए। बाकी आप देख लीजिए जैसे भी तैयारी करें, अगर आप उनको कर सकते हैं तो कर लीजिए, क्योंकि हमने बच्चों से बात कर करके बहुत ज़्यादा ये निष्कर्ष निकाला कि क्वेश्चन जो है उन्हीं पे बेस बेस करके हमेशा हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। हो सकता है कुछ आपको फ़ायदा ही हो जाए, बेनिफिशियल हो जाए। बाकी पढ़ते रहिए जब तक एग्जाम है, ज़्यादा अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को बेस बना के कीजिए। और ये दिमाग में बिल्कुल मत लाइए कि ये क्वेश्चन इनकी शिफ्ट में पूछ लिया ये या ये टॉपिक इनकी शिफ्ट में कवर हो गया तो हमारी में नहीं आएगा। ये बात जान लीजिए कि आप भी ctet का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और वो लोग भी ctet का एग्ज़ाम दे के आए हैं जिनका एग्ज़ाम हो गया है। दोनों का सिलेबस सेम है, आपका भी और उनका भी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि आपको उन टॉपिक से क्वेश्चन ना पूछा जाए, ठीक है। तो सबके लिए सेम ही टाइप के पेपर आएंगे, पर हो सकता है अलग तरीके के क्वेश्चंस उसी में से बना के पूछा जाए। बाकी ये आपकी थिंकिंग पर, मेमोरी पर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से अपने एग्ज़ाम में करके आते हैं, किस तरीके से समझ रख पाते हैं। बाकी परेशानी की कोई बात नहीं, टाइम बहुत होता है, टाइम बहुत होता है, इट मीन्स उन क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग टाइम बहुत होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप आराम आराम से आराम आराम से करते जाएं, उसको एक कांस्टेंट स्पीड बना के अच्छे से कीजिएगा पेपर को। बाकी आप खुद समझदार हैं, आप अपने हिसाब से, हमें पूरी पूरी उम्मीद है आप बहुत अच्छा करके आएंगे और इसी बार ही अपना ctet का एग्ज़ाम क्लियर करके आएंगे, फिर सुपर टेट की तैयारी करेंगे आप लोग और अपना शिक्षक बनने का सपना पूरा करेंगे। तो ये था आज का जो हमारा पूरा कंक्लूजन था। इसमें कुछ बच्चों ने बस पैराग्राफ को लेंदी बताया, बाकी तो सभी ने मैथ्स को भी इजी बताया, हिंदी को भी इजी बताया, सीडीपी को प्रीवियस ईयर बेस्ड बताया। तो कोई भी ऐसा हार्ड तो जानने के लिए इतना कुछ नहीं मिला है और सब कुछ पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। जैसा हम आपको बोलते हैं कि ये इजी है या हार्ड है, जो पढ़ के जाता है उसको इजी लगता है। बाकी इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से ही रिपीट करके अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या फिर शिफ्ट के जो क्वेश्चन हैं जो आपको पता चलते जा रहे हैं या हम भी आपके लिए टाइम टू टाइम पोस्ट करते जा रहे हैं, जैसे जैसे हमको पता चलता है तो वही पूछे जा रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है, करना क्या है, पी वाई क्यूज़ को बेस बनाना है, जो भी शिफ्ट के क्वेश्चन पता चल रहे हैं उनको करते जाइए, उनसे आइडिया लेते जाइए। जो भी एनालिसिस में आपको टॉपिक सुनने के लिए मिलते हैं उनको क्या कीजिए, उनको भी देख लीजिए एक बार कि भाई इस तरीके का कुछ आना जाए। हाँ, गोलाकुंडा का याद आ गया, ऐसा क्वेश्चन हमने एक सीरीज़ में कराया है, जो अभी शिफ्ट के क्वेश्चन की सीरीज़ हम करा रहे हैं, पोस्ट करते हैं, उसमें ऐसे दिया हुआ था, याद नहीं है प्रॉपर, कि एक मीटर इक्वल टू इतने सेंटीमीटर और इतने फतेह दरवाजे और बंजारा दरवाजे की दूरी इतनी है, तो ज़मीन पर ये दूरी किलोमीटर में कितनी होगी। तो मतलब ये यूनिट कन्वर्जन से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। और कहाँ से से रिलेटेड क्वेश्चन भी आया था, अभी याद आ गया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन हमने कराए हैं जो हम पोस्ट करते हैं रेगुलरली, आपको क्वेश्चंस को रिजेंबल कर करके आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो ये था जो आज हमारा पूरा कंक्लूजन था। आशा करते हैं आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा और आशा करते हैं आप बहुत अच्छा करके आएंगे और कर रहे होंगे और अपनी पढ़ाई में बिल्कुल भी ढील नहीं छोड़ रहे होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं कीजिए कि बाद में करना है, कब करना है, कीजिए, पढ़ाई कीजिए, बस ctet का एग्ज़ाम हो जाएगा फिर थोड़ा रेस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहीं एंड करने जा रहे हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो बेनिफिशियल लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारे जो भी आने वाले वीडियोज़ हों आपको उनकी जानकारी सबसे पहले मिले। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।